हेलो गाइस, मैं राहुल एक बार फिर से आप लोगों का सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel ACHIEVER'S ZONE पर। जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने क्लॉजेज़ किए थे और क्लॉजेज़ में हमारा आ, एक पार्ट रह गया था, वो जल्दी हम दोबारा शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले काफ़ी डिमांड आई prepositions के बारे में, तो भाई preposition आज शुरू करते हैं और preposition को आज देखते हैं। चलो फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel ACHIEVER'S ZONE पे। और जो सब, जो बच्चे यहाँ पे, जो गाइज नए हैं, जो फ्रेंड्स नए हैं, प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। ओके, preposition, prepositions की बात करें तो होते क्या हैं। अगर preposition को देखें, ये तो हमने पार्ट ऑफ स्पीच में भी किया था, पार्ट prepositions। प्री, प्री का मतलब क्या होता है? पहले, और पोजीशन उसकी जगह, कैसी जगह, कौन सी जगह, उसी वही तो बात करने वाले हैं अब हम। देखो आज का जो टॉपिक है preposition, बहुत सारे बच्चों को, बहुत सारे आ, मेरे दोस्तों को डाउट्स रहते हैं, यहाँ पर इन आना चाहिए, यहाँ पर एट आना चाहिए, यहाँ पे ऑन आना चाहिए, क्या लिखें क्या ना लिखें, बस यहीं पर ही इतनी सारी कन्फ्यूजन्स रहती हैं। आज बेशक आपकी सारी की सारी कन्फ्यूजन दूर होने वाली है, बस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। ओके, अब preposition is a word. Preposition क्या है? एक वर्ड है। कैसा वर्ड है? यूज टू लिंक, लिंक मतलब जोड़ना, use to link noun, pronoun और फ्रेजेस टू अदर वर्ड्स। मतलब क्या है? देखिए, अगर कोई भी यहां पर सेंटेंस में कोई भी नाउन है, द, मैंने कहा the cat is under the table, ये मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लिया, the cat is under the table. यहां पे हर कोई बता देगा जो अंडर है वो हमारा preposition है, बिल्कुल बता दोगे। लेकिन एक्चुअल क्या है preposition? एक्चुअली ये है कि जो ये कैट है ये नाउन है और ये टेबल है ये भी नाउन है, दोनों का जो रिलेशन बताते हैं ना, मैंने कहा ये नाउन नाउन के बीच में, नाउन प्रोनाउन के बीच में, नाउन और दूसरे फ्रेज के बीच में जो सब्जेक्ट है और लास्ट में जो ऑब्जेक्ट है, इन दोनों का जो बताते हैं क्या रिलेशन, वही तो हमारे क्या होते हैं, वही तो preposition होते हैं। पोजीशन लगा दी उन्होंने, पोजीशन भाई क्या कहा कि कैट की पोजीशन क्या है, कैट की पोजीशन ना टेबल के नीचे है, टेबल के नीचे है कैट की पोजीशन। तो बस यही चीज ध्यान रखें और ये हमारे preposition हो गई, बिल्कुल इजी है। चलो आगे देखते हैं। They act to connect the people. ये करते क्या हैं, ये इनका काम क्या होता है? ये लोगों को जोड़ने का काम करते हैं। कितना अच्छा, कितना सुंदर सा काम करते हैं ना, लोगों को जोड़ने का काम करते हैं, चीज़ों को जोड़ने का काम करते हैं। टाइम आ जाए, लोकेशन आ जाए, ये सभी एक दूसरे को जोड़ने का काम करते हैं। ओके, चलो आगे देखते हैं।
Types of preposition आज हम पढ़ने वाले हैं preposition of time, preposition of place, preposition of moment. इन तीनों चीज़ों के बारे में आज हमारा एलाबोरेशन रहेगा। Preposition of time लेकर चलते हैं। सबसे पहले आपको preposition का मतलब समझ में आया होगा, फिर भी कोई प्रॉब्लम रहती है बेझिझक आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट रहता है preposition के रिगार्डिंग, ठीक है। और लास्ट तक मेरा यही, मैं शायद एक दो बार और रिपीट भी कर दूं और आ, कमेंट किया करो यार, पता तो लगे कि हाँ समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तभी तो मज़ा आएगा पढ़ने में और पढ़ाने में भी। चलो बेसिक एग्जाम्पल जो हैं वो टाइम prepositions के क्या हैं, बेसिक बेसिक रहते हैं at, on, in, before, after, ठीक है। ये क्या होता है, क्या है, ये टाइम में भी आते हैं, ये प्लेस में भी आते हैं, अभी आगे भी पढ़ेंगे हम, लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है, कैसे क्या, अभी उसकी उसी के बारे में हम पूरा डिस्कस करने वाले हैं। They are used to help indicate when something happened, happens और will happen. ये क्या करते हैं, ये ना ऐसे, ये ऐसे वर्ड होते हैं टाइम में। मैंने कहा टाइम की बात हो रही है यहाँ हमारी, टाइम में जब भी कोई चीज हो हो गई है, होती है या होगी, जब भी कोई काम ना, जब भी कोई काम भाई ये शो करते हैं कि भाई ये काम हो गया, ये काम होने वाला है, ये काम भाई हो, होता है, हर रोज होता है, ठीक है। जैसे अब बात करें I was born on July 14 या 4, चलो I was born on July 4, देखो डेट आ रही है यहां पर, जब भी डेट का, डेट की बात आए तो ऑन रहेगा, जब भी साल की बात आए I was born in 1982, ठीक है, I was born at, अब टाइम की बात आ गई, एग्जैक्टली टाइम, भाई घड़ी वाले टाइम की बात आ गई तो वहां पे एट आ गया। I was born two minutes before, before या आफ्टर व्हाटसोएवर, ठीक है, मैं दो मिनट पहले, ये छोटा सा एग्जाम्पल था, एलाबोरेशन इसके पूरी डिटेल में अभी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहां पर है मेन चीज, ये देखिए ध्यान से, <clears throat> for years, months, season, centuries, हम हमेशा साल के लिए, मंथ्स के लिए, याद रखें सीजन के लिए, सेंचुरीज के लिए, या फिर times of day, times of day कि भाई सुबह के इस टाइम पे, शाम के इस टाइम पे, दोपहर के इस टाइम पे, वहां पर मतलब डे के, सॉरी दिन के, आ, उस दिन के मॉर्निंग आ जाए, जैसे ये रहा हमारा मॉर्निंग, मॉर्निंग आ गया तो वहां पर हम इनका यूज करेंगे।
ठीक है, जैसे आ, बात करें अगर साल की, साल की जैसे बात करें, I met John in 1987, in 1987, ठीक है, तो ये हमारा क्या हुआ, यहाँ पर तो इन आएगा। ठीक है, मैंने कहा ये चीजें ध्यान रखें, जब भी कोई साल की बात करे, महीने की बात करे, सीजन की बात करे, सेंचुरीज की बात करे, टाइम्स ऑफ डे की बात करे, तो यहाँ पर हमेशा, तो यहाँ पर मेक इट अ पॉइंट, जो मेरे पुराने बच्चे हैं उनको तो पता होगा इसका मतलब क्या होता है, मेक इट अ पॉइंट। इस बात की ना क्या लगा लो, गांठ लगा लो भाई, इस बात की गांठ लगा लो। अगर कहीं पर भी आप देखें, क्या साल देख लो, महीना देख लो, कोई भी मौसम देख लो, कोई ये सेंचुरीज देख लो, या कोई भी टाइम्स ऑफ डे, भाई पूरे दिन में सुबह का टाइम है, शाम का टाइम है, वहाँ पर सारी की सारी जगह क्या लगेगा, इन लगेगा। ठीक है, होप ये समझ में आया होगा। जैसे अगर बात करें it was it's very cold in January, आजकल तो वैसे भी बहुत ज़्यादा ठंड पड़ी है, अभी तो जनवरी शुरू भी नहीं हुआ है। <laughs> चलो ठीक है, इन जनवरी, जनवरी क्या है, ये मंथ आ गया हमारा। ठीक है, मंथ जैसे ही आया वहां पे इन लग गया। जैसे ही हमारा साल का, अ, साल का या फिर, अ, सेंचुरी, सेंचुरी की बात हो रही है ना, हर साल, हर साल ऐसा होता है, eastern, uh, Easter falls, falls in spring. ठीक है, अगर बात करें second world war occurred in twentieth century, in twentieth century, ये तो साल की बात हो गई थी, ये सेंचुरीज की बात हो रही है। सेंचुरी की बात जब भी आए, जब भी twenty first century, twentieth century, nineteen century, वहां पर हमेशा इनका यूज होगा। ठीक है, we eat breakfast in the morning, वो आ गई बात ना, पूरे दिन में किस टाइम ब्रेकफास्ट लेते हो, इन द मॉर्निंग। ठीक है, सो कीप इट अप। हाँ, प्रैक्टिस जरूर करते रहना, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा भाई प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी और उतनी ज़्यादा ही आपकी प्रॉब्लम्स दूर भी होती जाएंगी। जितनी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होंगी उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम दूर होंगी। अब बात आ गई ऑन की। ऑन में क्या होता है, ऑन में एक बार पेन ले लेते हैं। ओके, ऑन में फॉर डेज, दिनों के लिए ऑन आता है, डेट्स के लिए ऑन आता है, या कोई स्पेसिफिक हॉलीडे आती है। ठीक है, वी यूज preposition ऑन, जब भी कोई डे आता है, जब भी डेट आती है, या फिर कोई भी हॉलीडे आता है। ठीक है, हॉलीडे वाले दिन, जैसे ऑन क्रिसमस, इन क्रिसमस नहीं लगाते हम कभी भी, है। डेज, डेज के लिए on Mondays, on twenty fifth December कह लो या ऑन दिसंबर ट्वेंटी फिफ्थ, एक ही बात है, डेट आ गई। ठीक है, जब भी कोई डेट आती है हम ऑन लगाते हैं, जब भी कोई डे आता है हम ऑन का यूज करते हैं, और जब भी कोई हॉलीडे वाला दिन होता है तब भी हम ऑन का ही यूज करते हैं। ठीक है, अगर, अगर यहां पे साल आ जाता है तो याद रखें, साल आता है तो हम इनका यूज करेंगे बिल्कुल। चलो नेक्स्ट क्या है, एट। एट की बात करते हैं सबसे, अरे टाइम तो हमेशा ही तो ये बोलते हैं at seven A M, at seven P M, at twelve A, twelve noon, ठीक है, हमेशा एट टाइम में इंडिकेट करते हैं। Indicators of exceptions and festivals, अब फेस्टिवल्स की बात कर रही हैं जब भी, ठीक है, आ, लेकिन टाइम की बात होगी वहां पर भी, ठीक है। और जैसे, अ, यू, अ, चलो आगे देखते हैं, you, we use preposition at, example देखते हैं। फैमिलीज ऑफन आर्ग्यू, वो अब जो झगड़ा करते हैं, कब झगड़ा करते हैं? ऑफन मतलब कई बार, मोस्टली ऐसा झगड़ा होता है, जब भी क्रिसमस का टाइम आता है ना, टाइम, जब भी क्रिसमस डे अगर यहां पर होता तो, अगर सपोज यहां पर डे होता तो यहां पर क्या हो जाता, सोचो सोचो, ऑन, ऑन, बिल्कुल ऑन क्रिसमस डे, ठीक है। लेकिन यहां पर क्रिसमस टाइम की बात हो रही है, अगर टाइम की बात हो रही है तो हम हमेशा एट का यूज करेंगे, हैं। I work faster at, at night. अब नाइट कहां पर, अब ये भी टाइम की बात हो रही है, कैसा टाइम, अब रात का टाइम है, वहां रात के टाइम पे हम एट का यूज करते हैं। Her shift finished at seven P M, ये भी एग्जैक्टली टाइम जब भी, जब भी आ जाता है तो हम एट का यूज करते हैं, ठीक है। तो अभी अभी हमने पढ़ा है इन, ऑन, एट। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, और दूसरी prepositions जो इसमें टाइम में आती है वो क्या क्या होती है? Other preposition of time could include during, about, around, until, throughout, ठीक है, ये कुछ ये prepositions भी होती हैं। इनमें क्या होता है, the concert will be staged throughout the month, जब भी पू-, मतलब पूरा का पूरा मंथ चलेगा, थ्रू आउट द मंथ पूरा का पूरा महीना चलेगा, किस कौन सा महीना, of May. I learned how to ski during, during the holidays, मतलब जब मेरी छुट्टियां थी ना, छुट्टियों के दौरान मैंने सीखा, जब मेरी छुट्टियां थी, छुट्टियों के ड्यूरिंग, ड्यूरिंग मैंने सीखा। और अगर यहीं पर ही ही यूजुअली अराइव्स, अगर अराउंड की जगह और क्या आ सकता था, एट, क्यों, क्योंकि एग्जैक्ट टाइम भी आ रहा है तो एट आ सकता था, लेकिन यहां पर क्या है, लगभग तीन बजे आता है, वो लगभग तीन बजे पहुंच जाता है, एग्जैक्ट तीन बजे नहीं पहुंचता, तो इस चीज का ध्यान रखें, ठीक है। He was, uh, it was about six in the morning, और भाई लगभग यहां पर भी छह, अब यहां पर लगभग, अ, मतलब, अ, लगभग छह बजे थे सुबह मॉर्निंग में, when we made it to bed. The store is open, open आएगा यहाँ पे, the store is open, oh sorry it is correct, बिल्कुल ठीक है ये। The store is open until midnight, भाई रात को बारह बजे तक खुला है यहां पर, इसलिए अंटिल आया है। चलो आगे देखें, अब बात करते हैं preposition of place की। प्लेस में क्या होता है, ये देखो भाई, जो हमारे मेन prepositions होते हैं, ध्यान दीजिए, ध्यान देने वाली बात है, जो मेन prepositions होते हैं वो तो होते हैं ये तीनों, बिल्कुल तीनों होते हैं। इनके अलावा और बहुत सारे prepositions होते हैं, ओवर है और at, on, in, over, through, beside, afraid of, बहुत सारे होते हैं। लेकिन जो हमारे मेन जो बेसिक से सेंटेंसेस होते हैं ना, हम हमेशा इन्हीं को मो-, मोस्टली सेंटेंसेस में ये तीन prepositions आते रहते हैं। ये हमारे preposition of time में भी आए थे, बिल्कुल आए थे। ये तीनों के तीनों हमने पहले इन्हीं को डिस्कस किया था। अब ये place पे भी आ रहे हैं। अब place में कहां पर यूज करेंगे वो ध्यान से देखिए। और, अ, सबसे पहले ऑन, ऑन की जब बात होती है, याद रखें जब भी कोई, कोई भी एक चीज, suppose this is a table, ये कोई टेबल है और इसके ऊपर रखा हुआ है पेन, यहां पर पेन रखा हुआ है। अगर कोई भी चीज किसी चीज के ऊपर बिल्कुल ऐसे के ऐसे रखी हुई है तो वहां पर हमेशा ऑन का यूज होगा, ठीक है। The cat is on the table, on the table जैसे ही इसके जस्ट ऊपर, बिल्कुल ऊपर है, ठीक है, यहां साइड वाइड में नहीं है, इसके ऊपर है। जब भी कोई एक चीज दूसरी चीज के जब भी ऊपर होगी तो हम हमेशा ऑन का यूज करेंगे, ये चीज हमेशा याद रखनी है, ठीक है। Okay, the dogs are in the kennel, in आ गया। The dogs can meet at the cross road, ठीक है। चलो इनके बारे में और ज्यादा डीपली पढ़ने वाले हैं अभी हम, आगे चलते हैं। On is used when referring to, on is used when referring to something with the surface. अभी अभी मैंने आपको बताया, जब भी कोई चीज किसी सरफेस के ऊपर है, मतलब किसी चीज के यहां पर ऊपर है, अगर ये चीज यहां पर, ये पेन या बुक या कुछ भी रखा हुआ है सपोज, और ये टेबल है हमारी, ऐसे ही बनेगी भाई पॉइंटर से तो, ठीक है, एडजस्ट कर लेना। <laughs> चलो, on is used when referring to something on the surface. इस सरफेस के ऊपर जो चीज रखी हुई है, ये जो चीज रखी हुई है वहां पर हम हमेशा ऑन यूज करते हैं, ठीक है। जैसे अभी अभी तो बताया मैंने, the pen is on the table, on यहां पर आएगा, क्यों? क्योंकि जो पेन है ना वो टेबल के, टेबल के सरफेस पे रखा हुआ है, तो हम इसको हमेशा ऑन के, ऑन की preposition ही यूज करेंगे हमेशा, ठीक है। अगर बात करते हैं, अ, नेक्स्ट एग्जांपल की, द-, अच्छा ये तो हमारे अपनी तरफ से था, ठीक है। The sculpture hangs on the wall, जो मूर्ति वूर्ति या, अ, तस्वीरें वगैरह होती हैं, हैंग्स भाई सरफेस पे, सो, सो, हाँ, वॉल के सरफेस पे ही तो टंगी होती हैं, बिल्कुल।
The images are on the page, images जो हैं वो किस पे हैं, वो पेज के सरफेस पे हैं, पेज के ऊपर हैं, ठीक है। The specials are on the menu which is on the table, जो स्पेशल वाली चीज़ है ना वो मेन्यू में है, ठीक है, मेन्यू के सरफेस पे है, मेन्यू के सरफेस पे रखी हुई है, और जो कि और जो मेन्यू है वो कहाँ पर है, वो टेबल के ऊपर रखा हुआ है। तो आई थिंक ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। अच्छा जी, चलो आगे चलते हैं। ऑन के बारे में अभी अभी हमने क्या क्या पढ़ा। ऑन हमेशा किसको भाई, कोई अगर आ, प्लेस की नहीं, सॉरी टाइम की बात हो रही है तो डेट में, ठीक है, और डे में काम करता है, और अगर प्लेस की बात हो रही है तो कहाँ पर वो चीज़ सरफेस के ऊपर कहाँ पर वो रखी हुई है, ये चीज़ें हम ध्यान रखेंगे। डे डेट आ गया तो वहाँ पर जब अगर ऑन आ रहा है तो वो हमारा प्ले टाइम हो गया, सरफेस की बात हो रही है तो हमारा प्लेस हो गया, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं, इनकी बात करते हैं। इन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, अभी अभी तो हमने पढ़ा in, yes okay. In use when referring to something that is inside or within confined boundaries. In कब यूज होता है? जब कोई चीज, सपोज ये एक डब्बा, बाल्टी है, मान लिया ये टब है, एक टब के अंदर कोई भी चीज उसके अंदर है, ठीक है, कोई भी चीज अगर उसके अंदर है तो हम इनसाइड, सॉरी इसके इनसाइड है तो हम इन का यूज करते हैं यहां पर। या फिर कन्फाइंड बाउंड्रीज, अगर ये बाउंड्री है, बाउंड्री के भीतर है, बाउंड्री के अंदर है तो हम इनका यूज करते हैं। This could be anything, even a country, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो हमारा इंडिया ही क्यों ना हो, ऐसे कुछ इस तरीके से, हाँ, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना भाई। <laughs> चलो ठीक है, ओके। हम इंडिया में रहते हैं, यहाँ पर रहते हैं हम, इन आ रहे हैं यहाँ पे, चाहे वो बाउंड्री ही क्यों ना हो, ठीक है, got it, okay. Jim is in France visiting his aunt in the hospital. भाई बाउंड्री के अंदर है ना वो हॉस्पिटल, उसके एंट कहाँ पे है, वो उसके एंट तो हॉस्पिटल में, और हॉस्पिटल के चारों तरफ बाउंड्रीज लगी हुई हैं, तो वो बाउंड्री के अंदर घिरी हुई है, तो यहाँ पर इन लगाएंगे हम। और अगर फ्रांस की बात करें, वो जो फ्रांस है, ये या फ्रांस है, ये इसकी, ये इसकी बाउंड्रीज हैं, बाउंड्रीज है तो इन आएगा यहाँ पे। कोई भी अगर बाउंड्रीज होनी चाहिए, कोई चीज किसी चीज के अंदर हो तो वहां पर हम हमेशा इनका यूज करते हैं। The whisky is in the jar in the fridge. ज्यादा ध्यान मत दो इस विस्की के ऊपर, ध्यान किसके ऊपर देना है, ध्यान तो भाई prepositions के ऊपर देना है।
आगे से दे, देखते हैं। The girls play in the garden. जो गर्ल्स हैं कहाँ पे खेल रही हैं? गार्डन में। क्या गार्डन की बाउंड्रीज होती हैं? बिल्कुल होती हैं, उसके अंदर खेल रही हैं ना। ये लड़कियां हैं वो आपस में फुटबॉल खींच खींच के मार रही हैं और चलो ठीक है, <laughs> ओके चलो, होप्स ये इनका आपको समझ में आया होगा। अगर बात करें एट की, एट में क्या होता है? एट ना यहाँ पर प्लेस की अगर बात करें वो एक स्पेशल पॉइंट की तरफ इशारा करता है। चलो देखते हैं। At is used when referring to something at a specific point. Particular एक पॉइंट की तरफ जब इशारा किया जाता है तो वहां पर एट यूज होता है। क्या मतलब? देखो, the boys are at the entrance. जो बॉयज, बॉयज हैं कहां पर हैं? एंट्रेंस पे हैं, एंट्रेंस, एंट्रेंस पर हैं, ठीक है। और at the movie theatre, at the movie theatre, अब इशारा हो रहा है वहां पे एट, uh, जैसा कि हमने पढ़ा था, at is used when referring to something at a specific point. कोई भी एक पर्टिकुलर स्पेशल वाला पॉइंट है ना भाई, कहां पर है वो? At the entrance, at the entrance, ठीक है। He stood at the bus stop, particular एक स्पेशल पॉइंट हो गया एट, कहां पर? At the corner of water and high streets. Okay, he will met at the airport. अब कई बार क्या होता है, हाँ, हम यहाँ पर लगा देते हैं इन द एयरपोर्ट, हम यहाँ पर लगाते हैं ऑन द एयरपोर्ट। क्या ये दोनों ठीक है? नहीं, ये दोनों बिल्कुल ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि जब भी कोई स्पेसिफिक प्लेस की बात होती है, जब भी कोई स्पेसिफिक प्लेस की बात होती है तो वो हम वहां पर हमेशा एट का यूज करते हैं, इन और एन का नहीं। चलो आगे देखते हैं। Lots of other prepositions of place such as under, ये कुछ और, अ, prepositions हैं, जैसे कि हमारी अंडर है, over, inside, outside, above and below. ये सभी, ये सभी की सभी हमारी प्लेस में आती हैं, ये सभी हमारी प्लेस में रहेंगी। जैसे कि अंडर, भाई किस चीज़ के नीचे, किसी चीज़ के ऊपर, ओवर, इनसाइड उसके अंदर, आउटसाइड उसके बाहर, अबोव ऊपर, बिलो नीचे। चलो देखते हैं। The cat is under the table. अब अंडर और बिलो दोनों का मतलब क्या होता है? बिलो नीचे होता है, बिल्कुल होता है, और, अ, और कहाँ गया? हाँ, अंडर, अंडर भी नीचे होता है। लेकिन दोनों में फर्क क्या होता है? अंडर क्या होता है? अंडर ना कोई भी सरफेस होता है, ये अंडर जो है ऑन का ऊपर तो ऑन हो गया, ऑन द टेबल, और नीचे अंडर द टेबल, ये बिल्कुल एक दूसरे का अपोजिट होता है।
ठीक है, ये ऑन और अंडर एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं, बिल्कुल याद रखना ये, ठीक है। Put the sandwich over there, over there मतलब भाई वहाँ पर रख दो, ठीक है, कोई ओवर देयर उस चीज के ऊपर कहीं पर ना कहीं पर उस पर्टिकुलर कोई स्पेसिफिक चीज नहीं बोली है कि भाई इस चीज कि भाई टेबल पे ही रखा जाए, नहीं, अगर टेबल होता यहाँ पर देयर की जगह तो हम क्या कहते, put the sandwich on the table, वहाँ पर ऑन लग जाता, लेकिन यहाँ पर ओवर देयर कोई स्पेसिफिक जगह नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर ओवर लगा रहे हैं, इस चीज का ध्यान रहे। The key is locked inside the car. अब इनसाइड और इन दोनों की बात करते हैं, इन और इनसाइड दोनों एक थोड़े थोड़े एक जैसे हैं, हाँ, और, और क्या था, इन और इनटू, इन इनटू, और चलो और अगर ध्यान आता है तो मैं दोबारा फिर से बात करते हैं इस बारे में। अच्छा, ऑन, ऑन की बात होती है, ऑन, ऑन टू, ये दो चीज़ें भी होती हैं, ठीक है। अब आ, सबसे पहले लेते हैं इन और इनटू। इन हमेशा, मैंने अभी अभी आपको बताया भाई, एक चार दीवारी के अंदर जो कैद होता है, ठीक है, उसके अंदर ये होता है। यहाँ पर जो ये चीज़ है, ये जो पानी है या कुछ भी है व्हाटसोएवर, ये चीज़ होती है स्टिल पड़ी रहती है। लेकिन इनटू की बात करें तो ये जो चीज़ है वो मूव करती रहती है। ये होती तो होता तो इसका मतलब भी अंदर ही है, लेकिन ये हमेशा मूव करती रहती है। तो मूविंग ऑब्जेक्ट अगर किसी चीज के अंदर है तो हम इनटू लगाएँगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल की बात कर रहे हैं, the train, train is entering in into, sorry, into the platform. क्या यहाँ पे इनटू ठीक है? नहीं, यहाँ पर ऑन टू आएगा। ऑन टू और इनटू कब आएगा? इनटू स्टेशन की बात करें, जब यहाँ पर, अगर यहाँ पर स्टेशन होए तो इनटू भाई स्टेशन के अंदर घुस रही है, ठीक है। अगर ऑन टू की बात करें तो भाई प्लेटफॉर्म के ऊपर आ रही है, ठीक है, क्योंकि जो ट्रेन है वो अभी मूव कर रही है, मूविंग कंडीशन में है, तो मूविंग कंडीशन में है तो ऑन टू और इन टू ये दोनों रहेंगे। अगर मूविंग कंडीशन में नहीं है, अगर स्टिल है, एक जगह रुकी हुई है, तो हम इन, इन का और ऑन का यूज करेंगे, ठीक है। आई होप समझ में आया होगा। इनसाइड और इनकी बात करें, अगर इन वही सेम चीज रहेगी, इन जो है वो स्टिल के लिए यूज होता है, इनसाइड जो है वो किसके लिए, मूविंग ऑब्जेक्ट के लिए, इनसाइड द कार, ठीक है। बहुत बात समझ में आई, ओके।
They stepped outside the home, वही चीज आ गई, मूविंग, मूव, मूव कर रहे हैं, दे, दे स्टेप्ड, भाई धीरे धीरे कदम रखा जा रहा है, कहां पर, आउटसाइड द हाउस, तो they stepped outside the house, ठीक है, जो मूविंग, मूव कर रहे हैं, अगर मूव नहीं कर रहे होते तो भाई अगर और, अ, नॉन लिविंग थिंग होती तो उसके लिए हम दूसरी preposition का यूज करते। चलो, major is ranked above corporal, तो अबव, अबव मतलब उससे ऊपर, और यहां पर अगर बात करें अबव बिलो, इसका अपोजिट बिलो होता है, ठीक है, अबव और ओवर, अबव ओवर और अबव, दोनों में क्या फर्क होता है? दोनों में यहां पर किसी चीज के ऊपर रख दिया जाना, लेकिन अगर अबव की बात करें उससे ऊपर, ये क्या बात हुई, ध्यान दीजिए। अच्छा, एक और, अ, एक छोटी सी ट्रिक बताता हूं। ओवर में ना, ओवर में क्या होता है, ओवर में भाई होता तो इसका मतलब ही ऊपर है, अबव का मतलब भी ऊपर होता है, लेकिन दोनों में फर्क क्या होता है, ओवर में हम बो-, जो बॉडी का कांटेक्ट होता है, एक ये ऑब्जेक्ट है, एक ये ऑब्जेक्ट है, इन दोनों में कांटेक्ट होगा। कांटेक्ट मतलब फॉर एग्जाम्पल देखते हैं, आ, मैंने ये ही एग्जाम्पल लेते हैं, एक जो सैंडविच है ना, ये जो सैंडविच है यहां पर रख दो भाई, ये सैंडविच रख दिया, इन दोनों का कांटेक्ट हुआ ना, टेबल का और सैंडविच का, ठीक है, हुआ, बिल्कुल हुआ। अगर बात करें अबव की, अबव में कोई भी कांटेक्ट नहीं होता है। यहां पर अगर बात करें कांटेक्ट टू बॉडीज का नहीं होता है, कोई भी दो बॉडीज का कांटेक्ट नहीं होता है, ठीक है। जैसे, जैसे अभी अभी तो बात हुई, मेजर की जो रैंक है ना वो ऊपर है, किससे, कॉर्पोरल से, कॉर्पोरल से ऊपर है मेजर की रैंक, ठीक है। तो अब क्या कांटेक्ट हो रहा है उसमें? नहीं, कोई कांटेक्ट नहीं हो रहा है। तो एक छोटी सी ट्रिक है, वो याद रखें, ओवर और अबव में फर्क क्या होता है। ओवर में हमेशा टू बॉडीज के अंदर, टू ऑब्जेक्ट्स में कांटेक्ट रहेगा, जैसे टेबल और सैंडविच, या कोई भी फर्श और उसके ऊपर, अ, फ्लोर है, फ्लोर के ऊपर चेयर रखी हुई है, वो सब चीजें, ठीक है। ओवर, जैसे कोई, अ, the, the water is flowing over the bridge, over the bridge, मतलब पानी जो है ना, वाटर, पानी का और ब्रिज का कनेक्शन कैसे हो रहा है भाई? ब्रिज के ये प-, पुल है, पुल के ऊपर से पानी बह रहा है, पुल के ऊपर से पानी बह रहा है, तो कांटेक्ट तो हुआ ना, तो वहां पर हम ओवर लगाएंगे। हम यहां पर यूज अबव नहीं करेंगे। याद रखें, हम यहाँ पर अबव यूज बिल्कुल भी नहीं करेंगे, वहाँ पर हम ओवर यूज करेंगे। अबव जहाँ पर कॉन्टैक्ट नहीं होता है वहाँ पर हम अबव यूज करते हैं, जहाँ पर टू बॉडीज का कॉन्टैक्ट होता है वहाँ पर ओवर यूज करते हैं। चलो ठीक है, आगे देखिए। He is waving at you from below the stairs. Below the stairs मतलब स्टेयर्स के नीचे। अब, अब बात आई अंडर और बिलो। अब मैं बात करता हूँ अंडर और बिलो की। अंडर और बिलो में क्या फर्क होता है? अंडर भाई किसी चीज के नीचे, यहाँ पर भाई ये टेबल है और टेबल के नीचे यहाँ पे मुर्गी बैठी हुई है या बिल्ली बैठी हुई है, व्हाटसएवर। लेकिन बिलो की बात भाई उसके नीचे, उसके नीचे मतलब वो इससे, ये एक टेबल है, ये इससे नीचे बढ़ रहा है, मतलब बच्चा, बच्चा खड़ा है यहाँ पे, बच्चे का हाथ यहाँ तक नहीं जा रहा है, ठीक है, यहाँ तक नहीं जा रहा है, तो हम कहेंगे ये ना बच्चा इससे बिलो है भाई, नीचे है यहाँ से। मैं ऊपर खड़ा हूँ और मेरा भाई नीचे खड़ा है, तो वो वहाँ पर मैं कहूँगा he is standing below the, below the floor या फिर below the gate, he is standing there below, वो चीज है बिलो। लेकिन अंडर, अंडर में क्या आता है? अंडर में कोई पर्टिकुलर चीज जो कि एक पर्टिकुलर, अ, टेबल है या कोई भी ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के जस्ट नीचे, नीचे वहाँ पर अंडर आता है। बिलो किसी चीज से नीचे, ये अंडर किसी चीज के नीचे, बिलो अंडर किसी चीज से नीचे, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। Preposition of movement. Movement क्या कहती है? Movement जैसे नाम से ही पता लग रहा है क्या होता है, बिल्कुल सही सोच रहे हो, movement, हाँ हलचल। They describe how something or someone moves from one place to another. ये क्या डिस्क्राइब करते हैं भाई? कोई चीज या कोई, कोई भी इंसान एक जगह से दूसरी जगह पे कैसे मूव करता है। The most commonly used preposition of movement is to. To, to का बहुत ज़्यादा यूज होता है movement में। जैसे he has gone on vacation to France, France में गया है भाई। अब यहाँ पर इन नहीं लगाएँगे, क्यों? क्योंकि भाई अब टू की बात करते हैं। चलो टू, थोड़ा सा अपनी तरफ से ऐड करता हूँ, क्या रहेगा टू। टू ना हम हमेशा कहाँ पे यूज करते हैं? जहाँ पे हम कोई डायरेक्शन दिखाते हैं, डायरेक्शन दिखाते हैं। जैसे, अ, I am going to school, भाई मेरी डायरेक्शन किस तरफ शो हो रही है? स्कूल की तरफ शो हो रही है, यहाँ पर हम टू लगाएँगे, ठीक है। और जैसे, जैसे एक ये एग्जांपल था, he has gone to vacations to France, यहाँ पे ऑन फ्रांस या इन फ्रांस बिल्कुल भी नहीं यूज करेंगे क्योंकि ये डायरेक्शन शो कर रहा है। अगर और बात करें और हम टू यूज करते हैं पर्पस के लिए, कैसा पर्पस? जैसे भाई पर्पस कह ले, हाँ पर्पस ही ठीक है, पर्पस ये वर्ड ही अच्छा है। I want to play, भाई मेरा पर्पस क्या है? मेरा पर्पस है खेलने का। और इस टू प्ले को याद है या भूल गए? हम इन्फिनिटिव वर्ब कहते हैं, नॉन फाइनाइट वर्ब मैंने बिल्कुल आपको बताया था लास्ट वीडियोस में, आप चेक कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, नॉन फाइनाइट वर्ब में हम हमेशा टू का यूज करते हैं, याद रखें, ठीक है। ओ सॉरी, सारी की सारी नॉन फाइनाइट में नहीं करना है, ठीक है, ओके। ये सिर्फ इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव में ही यूज़ करना है। नॉन फाइनाइट जो का एक पार्ट होता है, काइंड होता है, उसको इन्फिनेटिव उसी में यूज़ करेंगे टू। ओके, नेक्स्ट जो है एक आते हैं हमारा एक जहां से लिमिट होती है, और या फिर हम कह सकते हैं एंड पॉइंट, एंड पॉइंट कह लो या लिमिट कह लो, तो यहां पर हम यूज करेंगे टू का, ठीक है। जैसे for example seven P M to eight P M, seven P M to eight P M, तो ये क्या है? ये एक लिमिट है भाई, एक घंटे की लिमिट है टू, ठीक है। ये एंड पॉइंट आ गया, एंड पॉइंट तक, उससे पहले टू लगेगा, ठीक है। और अगर बात करें तो पीरियड ऑफ टाइम, भाई टाइम पीरियड, चलो वो और थोड़ा सा ज़्यादा इलेबोरेशन में घुसेंगे नेक्स्ट उसमें, ठीक है, आगे चलते हैं। चलो कुछ एक, हाँ, और कुछ और कोई भी prepositions हैं, कुछ कुछ मैं यहाँ से आपको बताता रहूँगा और कुछ अपनी तरफ से इनमें एलेबोरेट करता रहूँगा। बस थोड़ा सा ध्यान दीजिए, हम ज़्यादा लंबे नहीं बना रहे हैं वीडियो, बस थोड़ी सी और पाँच सात दस मिनट की मैक्सिमम रहेगी हमारी, यही, इससे आगे कंटिन्यू में। हालांकि काफ़ी बड़ी हो गई है वीडियो, फिर भी थोड़ा सा preposition में छोटा टॉपिक तो है नहीं। <laughs> ओके, हाँ, बाकी ये है, ये एक बार अगर किसी को नहीं समझ में आ रही है तो ये वीडियो एक बार दोबारा फिर से देखें, फिर भी नहीं आ रही है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछें, यहाँ पे ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ, वो सब कुछ, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। Other most specific prepositions of movement include, क्या क्या आता है उसमें और क्या क्या आता है, through, across, off, down, into, ये सभी की सभी। अक्रॉस, ऑफ, ऑफ मतलब या तो बुझा देना या बंद कर देना है, हटा देना, ये सभी ऑफ में आते हैं। डाउन, इनटू, ठीक है, ये भी हमारे movement में आते हैं। चलो अगर थ्रू की बात करें, through refers to moving directly through, भाई किसी चीज के अंदर से कोई चीज होके गुजरती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे the bullet pen shot went through the window, भाई उसने शॉट किया, शूट किया कहाँ पे, one through the window, oh my god, through मतलब होते हुए, विंडो से होते हुए उसकी जो थी बुलेट वो पास हो गई। The train passes through the tunnel, tunnel क्या होती है, सुरंग, ठीक है। ट्रेन जो है वो पास हुई कहाँ से, टनल से पास हुई, तो हम कह सकते हैं थ्रू क्या है, एक भाई एक जगह से दूसरी मत, जगह में जाना है और किसी चीज से पास होके जब वो जाती है ना, तो वहाँ पर हम थ्रू का यूज करते हैं। इनटू, इनटू जैसा कि मैंने आपको अभी अभी जस्ट बताया ही था कि इनटू एक मूविंग ऑब्जेक्ट का जब यूज होता है तो वहाँ पर इनटू का यूज होता है। जेम्स वेंट इनटू, ठीक है, किसी चीज के अंदर। अगर इन होता, इन और टू ये दोनों अलग अलग लगा दिया, क्यों? क्योंकि वो एक मूविंग ऑब्जेक्ट है और कहाँ एंटर कर रहा है, रूम के अंदर एंटर कर रहा है, ठीक है। They stare into the darkness, वो घूर रहे हैं। अब घूरना भी तो मूविंग ऑब्जेक्ट है ना, बार बार घूर रहे हैं, ढंग से घूर रहे हैं <laughs> जैसे भी घूर रहे हैं, चलो वो अपनी आँखें इधर उधर मूव कर रहे हैं, तो मूव, मूविंग चीज जहाँ पर आ जाए तो वहाँ पर हम इनटू का यूज करेंगे। अगर किसी के अंदर की बात हो रही है, अंदर या मतलब झांकना, किसी के अंदर झांकना, कमरे में झांकना, कमरे में एंटर करना, जो मूविंग ऑब्जेक्ट होते हुए मूव, मूव करते हुए जो काम होता है तो वहाँ पर और अंदर की तरफ जाना होता है तो वहाँ पर हम इनटू का यूज करते हैं। आगे देखिए, up, over, down, past and around indicate direction of movement. जैसे अप ऊपर की तरफ, ओवर नीचे की तरफ, डाउन नीचे की तरफ, पास्ट, पास्ट भाई जो गया, अराउंड गोल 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 गोल, ठीक है। ये सभी क्या है भाई, movement को ही तो शो करते हैं, movement को ही तो शो कर रहे हैं। द, जैसे ये देखो, the, uh, sorry, uh, Jack went up the hill, up ऊपर, ठीक है। Jack, uh, came tumbling down after, we travel over through, over through मतलब उसके, uh, over, sorry, over rough terrain, ठीक है। ओवर, ओवर मतलब उसके ऊपर से होते हुए कुछ इस तरीके से हम उस वहाँ पे चक्कर लगाए हमने। The horse runs around the track, उसके चारों तरफ राउंड द ट्रैक, ठीक है। The car zoomed past a truck, zoomed past a truck, भाई मतलब जूम, वो उसने क्या किया, ट्रक को, एक क्या कहते हैं उसको, what do we call, टेक ओवर, टेक ओवर कर लिया, वहाँ पे पास पीछे छोड़ दिया, ट्रक को पीछे छोड़ दिया हाईवे पर, ठीक है। तो ये हमारे जब भी हम देखिए कि यहाँ पे movement हो रही है तो वो हमारी preposition of movement हो जाती है। काफ़ी सिंपल है। चलो अब थोड़ा सा, अभी तो, तो हमने थोड़ा सा बुकिश नॉलेज की थी, अब थोड़ी सी ट्रिक्स वगैरह देख लीजिए, डेफिनेटली आपके बड़े काम आएगी। और हाँ, होने वाले एग्जाम्स में जो आने वाले आप कोई भी एग्ज़ाम है, कोई, कोई यहाँ पर कोई स्कूल का बच्चा है, कोई सिक्स अब से ऊपर इवन फिफ्थ क्लास के भी और इवन ट्वेल्थ क्लास के भी और कॉलेज स्टूडेंट्स और इवन कोई भी अगर सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहा है उसके लिए बड़ी बेनिफिशियल है, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, एक तो छोटी छोटी ट्रिक बता देता हूँ, मज़ा आएगा करने में। सबसे पहले लेकर चलते हैं टू। टू कहाँ कहाँ यूज होता है? टू हम सबसे पहले यूज कर सकते हैं डायरेक्शन दिखाने में, डायरेक्शन शो करने में, ठीक है। अगर बात करें और कहाँ पे यूज होता है, मैंने आपको बताया पर्पस में, बिल्कुल बताया। डायरेक्शन की बात करें, I am going to school, क्या कहेंगे? गोइंग टू स्कूल। पर्पस भाई वो चाहता क्या है? वो चाहता है टू प्ले, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। और टू कहां पे यूज हुआ हमारा? लिमिट में, लिमिट कह लो या एंड पॉइंट कह लो भाई। आ, जैसे अभी मैंने बताया क्या क्या कहा था, seven P M to eight P M. तो यहां पर जैसे आ, ये आया, एक लिमिट हो गई कि सिर्फ एक ही घंटे की लिमिट है, तो यहां पर हम टू का यूज करेंगे। जहां पर हमें पर्पज प्रपोज किया कि भाई क्या चाहता है, भाई मैं खेलना चाहता हूं, to play, I want to play. जब भी कोई डायरेक्शन की बात होती है, I am going to school, direct कर दिया, मतलब डायरेक्शन दे दी उसने, तो वहां पर हमेशा टू का यूज होता है, ठीक है। अब एक और आता है preposition फ्रॉम। फ्रॉम का तो हमने जिक्र कहीं कहीं पर किया ही नहीं, चलो अभी बता देते हैं। फ्रॉम में क्या होता है, टू, ये फ्रॉम ना हमेशा क्या बताता है, ये फ्रॉम हमेशा ये कॉज बताता है, कॉज, कारण, क्यों, किस वजह से। भाई फॉर एग्जांपल देखते हैं, his father died from hunger, उसके पापा है ना भाई, इसके कारण, कारण ये क्या है, कारण, किसके पा, उसके पापा भूख के कारण मर गए। तो जहाँ पर कॉज आता है ना भाई, किस चीज का वजह आ गई, कारण आ गया, तो वहाँ वहाँ पर हम हमेशा फ्रॉम लगाएँगे। ठीक है, ओवर और अबव ये दोनों तो अभी अभी मैंने बताया है आपको। ओवर कहाँ पे, ओवर और अबव है तो दोनों सेम, लेकिन ओवर में हमेशा क्या होता है, जो टू बॉडीज होती है ना वो हमेशा कॉन्टैक्ट में होती हैं, लेकिन अबव में क्या होता है, टू बॉडीज जो है ना, no contact is there. For example, एक और छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूं। चलो, मेरा आ, मेरा हाथ है ना, my hand is over the ear, my hand is over the ear, और मैं कहता हूं my hand is above the ear. क्या ये दोनों सेंटेंसेस ठीक हैं? हाँ बिल्कुल ठीक है, लेकिन फर्क क्या है, यहां पर जब मैं हाथ ऊपर उठाऊँगा ईयर से तो भाई मेरा हाथ ना कान से लगा हुआ होगा, लेकिन अगर मैं यहां हाथ ऊपर उठाऊँगा, अबव की, अबव में हाथ ऊपर उठाऊँगा तो क्या कान लगा होगा, वहां पर हाथ और कान का कोई भी कांटेक्ट नहीं होगा। कहने का मतलब टू बॉडीज में जब भी कोई कांटेक्ट नहीं होगा तो हम अबव का यूज करेंगे, टू बॉडीज में जब भी कोई कांटेक्ट होगा तो हम ओवर का यूज करेंगे। ठीक है, ऑन की, चलो ये ऑन की छोटी छोटी ट्रिक्स हैं, ऑन की और बता देता हूं। ऑन में क्या होता है, कोई भी एक, अभी अभी बात हुई थी, कोई भी एक सरफेस के ऊपर कोई भी चीज रखी हो वहाँ पर हम ऑन का यूज करते हैं, सरफेस के ऊपर यूज करते हैं। ठीक है, हम कभी भी ऑन, ऑन का यूज कहाँ करते हैं, शो करते हैं भाई डेट या डे, भाई I will come on Monday, I will come on first of January. ठीक है, तो हम, हम हमेशा ऑन का यहाँ पर यूज करते हैं। और कहाँ पर यूज करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं, मैं कहता हूं I am working on computer, तो ऑन कहां पर यूज करते हैं, किसी भी डिवाइस पे मैं काम कर रहा हूं या कंप्यूटर कह लूं, किसी भी डिवाइस या कंप्यूटर पे मैं अगर काम कर रहा हूं तो मैं क्या कहूंगा, ऑन, वहां पर हम ऑन का यूज करेंगे। अगर और बात करें आ, इट शोज, ये शो करता है कि भाई स्टेट ऑफ ऑब्जेक्ट, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट की क्या स्थिति है, क्या कैसे है वो। जैसे he is lying on the bed, वो ना कहाँ पे पड़ा हुआ है भाई, ऐसे ही मस्ती मार रहा है, बस पड़ा हुआ है, कहाँ पे, बेड पे। ऑन किस, किसकी है ये स्थिति, ये स्टेट किसकी है, इस ऑब्जेक्ट की, कि कौन से ऑब्जेक्ट की, ही की, ही की स्टेट क्या है कि वो बेड के ऊपर पड़ा हुआ है, ठीक है। चलो ऑन टू, ऑन टू मैंने आपको बताया, ऑन और टू जब भी इकट्ठे हो जाते हैं तो कब क्या, कब भाई, टू शो क्या, movement. जब भी movement होती है ना तो ऑन टू, इन टू, ये सभी कुछ रहते हैं हमारे, टू साथ में जुड़ जाते हैं, ठीक है। चलो अगर इन टू आता है तो ऑन टू भाई उसके ऊपर से, इन टू उसके अंदर से, ठीक है। ओके, सो आई होप ये आपको आज की क्लास मज़ा आया होगा, ठीक है। हो तो गई थोड़ी सी लंबी, चलो कोई बात नहीं। नेक्स्ट जो क्लासेस रहे, क्लास रहेगी हमारी क्लॉजेस के, जो सेकंड पार्ट रहता है हमारा क्लॉजेस का रहेगा। और आई होप ये आपको समझ में आया होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम रहती है do not hesitate to ask the questions, ठीक है। ओके, और हमारे चैनल को लाइक कीजिए, हमारा तो क्या है आप ही का है, <laughs> ठीक है, आपकी दुआ ऐसे चल रहा है ये। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और कोई प्रॉब्लम है तो बेझिझक पूछिए। Thank you, thank you so much.